गाइज इस वीडियो में अपन जो ट्रेडिंग स्ट्रेटजी डिसकस करेंगे बहुत सिंपल है आप इसको जीरो धा में, एंजल में, ग्रो में, अप स्टॉग में जिसमें भी आपका अकाउंट है आप उसमें इसका यूज कर सकते हैं किसी भी ब्रोकर बर, सभी में आप इसका यूज कर सकते हैं ट्रेडिंग वीव बार अगर आप देखते हो तो ट्रेडिंग वीव पर भी इसका यूज कर सकते हैं ठीक है, क्लियर कट है, बहुत सिंपल सेट एप है, आपको इस तरह से लाइन दिखकेगी और यहाँ पर guys देखो आपको entry मिल जाती है इसमें क्या होगा फायदा क्या होगा देखो complete समझोगे न तो इसमें आपको बड़े profit मिलेंगे big profit आपको मिलेंगे और जो छोटे छोटे बीच में swing बनते हैं कि यहाँ से market गई इधर आई फिर हूँ चली गई तो यह वाला लोग trade करने लग जाते हैं stop loss it हो जाता है जैसे यह वाला अब यह वाला trade यहाँ पर उनको दिखता है यहाँ पर ने trader जो होता है बिना setup के अगर trade करते हो कोई setup आपके पास नहीं है trade करने के लिए अब यहाँ पर दिखा यहाँ पर उनको negative candle दिखती है यह उनको दिख जाएगी कि यहाँ पर doji बनी है shooting star बनी है कोई भी negative candle दिखेगी और यहाँ entry put की बनाएंगे जैसे यह put की entry बनाएंगे थोड़ा सा profit दिखाएगा उसके बाद ऐसे late तो ऐसे ऐसे trap से आप बच जाओगे fake signal देखो consolidate market रहती है जैसे यहाँ पर कोई entry नहीं लेनी है तो यह आपको नहीं पता लगता indicator जो होता है वो indicate करता है आपको indication देता है कि यहाँ से आपको entry नहीं लेनी है यहाँ से आपको entry लेनी है तो उसकी help से आप अपनी trading journey में अपने winning probability को बढ़ा सकते है तो क्या करना है आपको कुछ नहीं करना बिल्कुल simple से इस तरह से देखो यह black line देखेगी black line के जब upside रहोगे तो आपको call की entry प्लान करने है फिर यहाँ put नहीं दूणना चाहे आपको कैसी भी candle मिलती रहे ठीक है put की entry नहीं दूणनी है यह ध्यान बज़ना जैसे यहाँ पर देख रहे हो आप ठीक है और जब इसके downside रहोगे तो इसके upside आपको put की entry नहीं दूणनी है ठीक है केवल और केवल call की entry प्लान करेंगे और इसके downside बनाते हो यह वाला point आपका stop loss हो जाएगा और यहाँ से फिर आप निकलना कब है वो भी आपको बताते हैं ठीक है यहाँ से यह complete profit आप जर्नेट करोगे ठीक है यहाँ से समझोगे तो चीजों को समझपाओगे कब exit होना है आपको exit guys यहाँ पर होना है ठीक है यह वाली जो आप candle लेगर हो यहाँ पर ठीक है तो ध्यास समझो अब यह इतना बड़ा profit guys आप देखो complete rally अब इसमें लोग क्या करते हैं यहाँ entry बनाई यहाँ profit बुक करके बाहर हो गए बाद में market 500 points चली जाती है फिर कहते हैं 500 points dollar profit हमें कैसे मिलेगा आपके बास कोई अपना setup होना चाहिए अपने setup के according आप trade करोगे तो आप उस हिसाब से profit बना पाऊगे अगर आपका setup कह रहा है कि 10 points पे बाहर निकलना है तो 10 points पे बाहर हो जाओ फिर आपको उसके बारे में सोचो मत फिक्र मत करो बस कि हमसे यह miss हो गया ठीक है ऐसा नहीं है आपका setup या फिर ऐसा हो जो आपको बड़ा profit बना के देता हो ठीक है आपका setup अगर 500 बना के दे रहा है तो 500 लीजिए 400 बना के दे रहा है थोड़ा सा अभी आप कहोगी नहीं हम तो यहाँ entry लेगे तो ऐसा नहीं है setup आपको यहाँ entry दे रहा है तो आपको यहाँ entry लेना है यहाँ से market घूम जाए तो कोई बात नहीं जब setup बने setup पर believe करना है और believe कैसे बनेगा rule के साथ बारीकियों के साथ चीजों को समझोगे तो आप trade कर पाऊगे ठीक है एक entry अपने यह देख ली और देखते हैं guys यहाँ पर देखो जैसे fake entry से आप कैसे बचोगे यह black line ठीक है black line के नीचे जब रहेंगे तो put लेना है और upside रहेंगे तो call ठीक है अब यहाँ देखो यह black line बीच में है तो यहाँ पर कोई भी entry अब यह देखो यह point आप से miss हो जाएगा जैसे आपको लगेगा miss हो गया जो भी है ठीक है उसके बाद यह देख लीजिए तो यहाँ पर आपको कोई भी entry नहीं लेनी है यह consolidation zone है इस चीज को पहचानो ठीक है समझो indicator आपकी help करते है बस आपको उनका काम लेना आना चाहिए कि उनका इस्तेमाल कैसे करना है अब यहाँ देखो यहाँ जब अरदस्ती trade ले लोगे इस zone में तो फिर क्या होगा डीके की वज़े से आपका loss होगा इस चीज को समझो बड़े बड़े profit capture करना सीखो छोटे छोटे loss देना सीखो ठीक है अब इसमें आपकी चो stop loss है बहुत कम जाएंगे ठीक है लेकिन यह ध्यान लखना ऐसा नहीं है कि stop loss नहीं जाएंगे जाएंगे ले यहाँ पर अपनने call का देखा ठीक है आगे चलते हैं यहाँ पर देखो put की entry अब put की entry आपको कब लेनी है ठीक है put की entry गाईज आपकी यहाँ पर बनेगी इस वाली candle पर आपकी put की entry बनेगी यह आपका stop loss रहेगा और यहाँ से देखते हो यह downside अब यहाँ देखो आप डर क अब जरनेट कर लोगे अब यहाँ call वाला profit यह दो तीन candle छूट जाएगी तो कोई बात नहीं भाई हमारे setup पर नहीं बना तो अपन ट्रेड नहीं करेंगे अपने setup पर बनेगा तब ही अपन ट्रेड करेंगे ठीक है तो इस चीज को ध्यान से समझते जलना अब यह बहुत जी से बनता है बजाए upside की market में ठीक है तो ध्यान से समझो बड़े बड़े trade आप से miss नहीं होंगे यहाँ देखो यह consolidation zone है ठीक है और देख लेते हैं यहाँ पर देखो guys जैसे यहाँ पर आपकी entry बनती है और यहाँ से आप यहाँ तक का profit generate करते हो यहाँ आप exit हो जाओगे ठीक है तो ध्यार से समझोगे तो market से पैसा बनेगा सीखोगे तो पैसा बनेगा ठीक है अपने यह देख लिया call side का देख लिया put side का देख लिया target एसल देखो risk manage करके चलना है और rule के साथ चलना है rule आपको बताएगे यह consolidation zone पहचान लीजिए ठीक है क्योंकि यहाँ black line आप scalping कर पाओगे क्योंकि stop loss यहाँ रहेगा 1 is to 1.5 का लेना है आपको target ठीक है उसके बाद market consolidate हो जाती है तो consolidation वाली market में आपको नहीं फसना है यह आपको setup बता देगा ठीक है अगला trade आपका यहाँ पर बनता है ठीक है consolidation के बाद जब consolidation break होता है तो आप यहाँ देख रहे ठीक है उसके बाद यहाँ market निकलती है और फिर boom और यह profit आप सोच नहीं सकते कि गिरती market में कितना अच्छा पैसा आप बना पाओगे इस चीज़ को ध्याल से समझो ठीक है यह अपन ने देख लिया और देख लेते हैं यहाँ पर देख लोग आई अब यह black line के नीचे हो और यह दो line नीचे चल रही है इसके बीच में फसोगे trade नहीं करना इससे बाहर निकले trade ले लेना है यहाँ पर देखो यह वाला profit आप छोटा सा जर्णेट करोगे ठीक है और यहाँ पर देखो कोई भी trade जैसे इस दो line के बीच में होना कोई trade नहीं लेना black line इसके बीच में इसके बाहर अपन यहाँ पर निकले black line नीचे है यहाँ पर entry बनाई और यहाँ से traveling अपनी शुरू ठीक है और यहाँ से profit बुक करना शुरू अब देखो क्या होता है trader loss में तो बैठा रहता है जब loss होगा तो बैठा रहेगा कि चलो stop loss के उनकी decide है ठीक है और कई लोग तो stop profit कमना हो जाए फिर वो यहाँ पर निकल जाता है exit कर जाता है यहाँ किसी ने entry ली यहाँ बाहर हो जाएगा तो ऐसे डर डर के लोग बाहर होते रहते है तो डर डर के आपको बाहर होने की ज़रूरत नहीं रहेगी ठीक है setup आपको बड़ा profit देगा यहाँ पर entry बनेगी और यहां से आप चलना शुरू करोगे, और यहां पर आप exit करोगे, ठीक है, तो यह profit guys आप अच्छे से travel कर पाओगे, तो यह setup आपको बताएगा, ठीक है, तो ध्यान से समझते चलो, उसके बाद देखो, 1-1.5, 1-2 आपको लेना है, यह तो easily मिल जाएंगे, और बड़े-बड़ target भी मिलेंगे, ठीक है, उसके बाद देखो, risk reward manage करके चलोगे, बड़े-बड़े target आपको मिलेंगे, यहां से indicator हटाते हैं, और indicator लगा कर आपको चीज़े समझाते हैं, clear gut, यहां पर देखो, यह सब कुछ हटा दिया, clear gut आपके सामने chart है, indicator के section पर touch करोगे, पहला indicator लगाओ एम ए, moving, average, exponential, यहांता है, इस पर click करोगे, यह लग जाएगा, फिर click करोगे, फिर click करोगे, फिर click करोगे, फिर click करोगे, फिर लग जाएगा, तीन बार आपको लगा लेना है, तीन बार लगाने के बाद, guys अपन क्या करेंगे, यहां पर देखो, यह दो बार ही लगाओ, यहां पर देखिए इसकी setting पर touch करेंगे और इसकी input पर touch करेंगे और input पर करने के बाद यहां पर length जो है इसकी 15 कर देंगे 9 की जगा और यहां source close की जगा guys high कर देंगे ठीक है high करने के बाद यहां पर इसका color जो है green कर देते है ठीक है ताकि अलग से पहचान में आ जाए और उसके बाद यहां से देखिए इसको हटा देंगे और यहां कर देते है ठीक है अगला e-m में है यहां पर touch करेंगे और इसकी input पर touch करेंगे यहां length इसकी 15 कर देंगे 15 करने के ब इसको यहां से कर देते हैं, ठीक है, उसके बाद देखिए, यहां पर फिर से एक EMA लगाएंगे, और EMA लगाने के बाद में यहां पर देखो, यह प्लिक करेंगे, तो यह लग जाएगा, ठीक है गाईज, यह लग जा एक EMA, EMA लगाने के बाद इसकी सेटिंग पर फिर से ट टच करेंगे, टच करने के बाद यहां पर length इसकी guys कर देंगे 50, और यहां पर इसको ऐसे ही रहने देंगे, ठीक है, और यहां पर कर देते हैं, अच्छा इसका color change कर लेते हैं, color इसका black कर देंगे, ठीक है, color guys इसका black कर देंगे, थोड़ा सा इसकी thickness को बढ़ा देते हैं, यह अब यह आपका setup त्यार हो चुका है ठीक है complete आप समझ रहे हैं जैसे इसके upside market है entry exit अपनने discuss करी लिया यहाँ पर देखो यह cross करती है ठीक है यह वाली candle यहाँ पर आप entry लेते हो और यह profit आप यहाँ पर देख रहे हो boom ठीक है तो ऐसे ऐसे बड़े बड़े profit अब इसमें यही होगा कि जो fake signal है वो आप से छूट जाएगे तो आप ऐसा मत फील करें कि आपके दिमाग में ऐसा आए कि यहाँ पर profit नहीं बन रहा है consolidation market में नहीं फसना ठीक है क्योंकि आप देखो risk reward manage करोगे consolidation में फसनाओगे range market में फसनाओगे तो आपका loss होना है तो loss नहीं करना market में अच्छा profit generate करना है चाहे call side का हो चाहे put side का हो ठीक है इस चीज़ को आपको ध्यान लगना है अब यह setup आप कैसे use करोगे practice क्या करोगे बारिकिया क्या है इस पर आपको 70 trade paper trade करना है single lot से ताकि आपकी practice हो जाए उसके बाद ही use करना नहीं तो फिर आपका stop loss होना तै है जब तक आप setup के behavior को नहीं समझोगे आपका भरोसा नहीं बनेगा और भरोसा नहीं बनेगा तो market से पैसा नहीं बनेगा तो believe करना सिखो अपने setup पर practice करो 70 trade paper trade single lot से करोगे आपको behavior समझ में आएगा उसके बाद इस setup का use करके देखिए फिर आपको देखो कैसे आप अपनी trading probability को winning की संभावना को जो आपका 100% market में कोई correct नहीं होता लेकिन correct होने की संभावना को बढ़ाया जाता है ठीक है जो winning rate है वो आपके favor में आ जाए 80% भी आपके favor में आ आगया आप trader बन गए ठीक है तो इस चीज को समझो complete practice को रो उसके बाद इसका use करना ठीक है गाईस टेलिग्राम से जुड़ने के लिए आप वीडियो के description में चेक करना description में टेलिग्राम का link है सिर्फ वहीं से जुड़ना direct टेलिग्राम पर जाकर मत सर्च करना क्योंकि वहाँ पर earning branch के नाम से fake channel बहुत है ठीक है उनसे बचके रहना वो इस camera है description का use कीजिए वीडियो अच्छी लगी हो तो like कीजिए शेर कीजिए कोई सवाल है कोई सुझाल है तो वीडियो के नीचे comment करें वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद शुक्रिया